जय Shri Radhe, welcome to Rang group, connect rangastro and rangastro. कई बार आप देखेंगे कि आपके हाथ के इस मध्य से बहुत सारी महीन रेखाएं, बिल्कुल छोटी छोटी रेखाएं आगे पीछे भाग रही हैं, एक दूसरे से कट कट के आगे पीछे ऊपर की तरफ चलती चली जा रही है। तो इससे जो है ना परेशान मत होना। देखोगे ऐसे ऐसे जा रही है, एक दूसरे को काट के आगे बढ़ रही है। ये क्या दर्शाती है और इससे आपके जीवन में क्या फर्क पड़ने वाला है, इसके बारे में आज हम जानेंगे। आपकी हथेलियों में हर जगह ऐसी जालीदार रेखाएं होने का अलग अलग मतलब होता है और उसके अलग अलग प्रभाव आपके जीवन में देखने को मिलते हैं। अगर वो किसी अच्छे क्षेत्र पर हो और एक ऊर्ध्व स्थिति में हो तो आपके लिए सुगम होते हैं, अच्छे फल देने वाले होते हैं, यानी ऊपर की तरफ अप साइड में। और वो एक डाउन साइड में अगर होंगे और टूटे फूटे होंगे तो आपके लिए थोड़ी सी मुश्किलों को भी दिखाने का काम करते हैं। सबसे पहले इस बीच के क्षेत्र में हम देख रहे हैं। इस बीच बीच के क्षेत्र में आप देखना कि जब भी आपके इस तरफ यानी कि चंद्र के इस निचले तले की तरफ चलती चली जाए, ऐसी स्थिति बहुत अच्छी होती है। ऐसे में आपके जीवन में धन आगमन के योग हमेशा खुल रहे होते हैं, नए नए मौके मिल रहे होते हैं। आपके पास अस्थायी मौके कम होते हैं, लेकिन आ, हमेशा कुछ न कुछ नया दरवाजा मुसीबतों से निकलने का, कुछ न कुछ समाधान आपके जीवन में हमेशा आ रहा होता है, चाहे वो फिनेंशियली हो, चाहे पारिवारिक मामलों में हो, चाहे किसी आप उलझन में पड़े हुए हो, इन सब से आपको बचाने का काम करता है। लेकिन एक लॉन्ग टर्म इसका प्रभाव नहीं दिखता है। तो जब भी ऐसी स्थिति होवे तो निश्चित तौर पे आपके जीवन में एकाएक खुशियां आएंगी, समृद्धि आएंगी। तो वैसी स्थिति में क्या करना कि उसमें खो मत जाना, ठीक है, सहेजना उसे। जैसे पैसे आएंगे ना तो उसे सहेजना, उसे सही जगह पे लगाना, अन्यथा एक समय आएगा ना पैसे रहेंगे और ना फिर वो समय रहेगा। तो जब भी ऐसी स्थिति आए काफी सावधानी से चलने का मौका होता है, क्योंकि परिस्थितियां आपके कंट्रोल में होती है। इसके बाद ऊपर के क्षेत्र में मान लो यहाँ पर ऐसी चीजें आ गई, यहाँ पर ऐसा आने का होता है कि मन भटकाओ, ये आपको भटकाएगा, ये आपको एक से अन्यत्र जगह की तरफ भगाने की कोशिश करेगा। जहाँ पे आप रह रहे हैं वहाँ पे आपको पता चलेगा कि चीजें हमारे पक्ष में नहीं है, हमें कहीं अलग जाके काम करना चाहिए या कुछ और ज्यादा करना चाहिए, ठीक है। तो इस मामले में भी काफी सावधानी से सोचने की जरूरत है। ऐसे लोगों को पार्टनरशिप से भी बचने की कोशिश करनी चाहिए। अब मान लो यहीं पर रेखाओं की स्थिति कुछ इस प्रकार से बन पड़ी है कि आई है और ऐसे ऐसे घूम के ऊपर की तरफ जा रही है। जब भी ऐसी सर्पाकार आकृति बनेगी तो ये जातक के लिए यहाँ पर देखे तो तत्कालिक रूप से बहुत शुभ योग है, क्योंकि ये आपके जीवन में एकाएक तेज तरक्की लाने का काम करती है। लेकिन ये अगर कहीं से टूटी फूटी हो, इसमें बहुत ज्यादा शाखाएं निकल गई हो, तो इसका प्रभाव भी ना बढ़ता चला जाता है। फिर इसका लाभ धीरे धीरे आपके जीवन में देखने को मिलेगा। लेकिन यहीं पर एक चीज ध्यान देना है कि अगर भाग्य रेखा तेजी से इस तरफ आ रही है और इसके साथ इसका दो बार से ज्यादा, जैसे एक बार यहाँ पे संपर्क हुआ, फिर एक बार यहाँ पे संपर्क हुआ, दो बार से ज्यादा संपर्क अगर होगा तो इसे क्या करेगी, शक्ति देने का काम करेगी, ठीक है। और वैसी स्थिति में ये आपके जीवन में तेज तरक्की को लाने का स्पष्ट काम करती है। अब मान लो जीवन रेखा से निकलती कोई रेखा आ गई, पतली महीन सी, टेढ़ी मेढ़ी, ये सब क्या करेगी, जीवन में आने वाली कई सारी स्वास्थ्य समस्याओं को दिखाने का काम करेगी।
कई सारी असफल जिम्मेदारियां यानी कि जो आपको रिस्पॉन्सिबिलिटी मिलेगी उसे आप पूरा नहीं कर पाएंगे, वैसी स्थिति को दिखाने का काम करेगी। उसी में अगर ऊर्ध्व स्थिति में हुई तो ये आपको बेहतर तरीके से उसे निभा पाएंगे, वैसी स्थिति को दिखाने का काम करेगी। अब मान लो मध्य में एकाएक छोटी बड़ी रेखाओं की स्थिति आ गई, ये अगर ऊर्ध्व स्थिति में है यानी अप साइड में है ऊपर की तरफ तो आपके लिए अच्छा है, डाउन साइड में है तो सावधान हो जाने की जरूरत है, क्योंकि कुछ समय के लिए, छोटे समय के लिए जीवन में कुछ परेशानी आने वाली है। जब आप रोज अगर हाथ देखोगे ना तो आपको अच्छे से समझ आ जाएगी, ठीक है। अब जैसे कि देखो यहाँ पर जीवन रेखा नीचे की तरफ आ रही है, इसमें बाहर की तरफ शुक्र की तरफ जाती रेखाएं, अगर ऊपर की तरफ मुख उठा लेवे तो बहुत सुंदर, और इसका मुख अगर नीचे की तरफ आते चले जाए तो सोचने की जरूरत है, समझने की जरूरत है, अपने आंख नाक कान पर ध्यान देने की जरूरत है, क्योंकि यहाँ पर आप गलतफहमी के शिकार हो सकते हैं, आप कुत्सित कुछ क्रिया करने की तरफ इच्छुक हो सकते हैं, आपके मन में काम की भावना बढ़ सकती है, क्रोध की भावना बढ़ सकती है, झूठ वगैरह किसी भी तरीके से अपनी समृद्धि के लिए कुछ भी करने की स्थिति आपके मन में आ सकती है, तो इससे बचने की जरूरत है। mangal के क्षेत्र में जैसी आक्रामकता है ये आपके जीवन में गुस्से को बढ़ाएगी, आक्रामकता को बढ़ाएगी, कुछ न कुछ चोट वगैरह लगने की, कुछ न कुछ मारकाट की संभावना यहाँ पर बढ़ती चली जाती है, हिंसात्मक प्रवृत्ति आपके अंदर बढ़ाने का काम करेगा। ऊपर की तरफ अगर होगा तो ये आपके अंदर जोश पैदा करेगा, जो कि आपके काम में काफी बेहतर योगदान देने का काम करेगा। वहीं पर guru के क्षेत्र में अगर ऊपर की स्थिति में है और दाहिनी तरफ जा रही है तो आपके लिए अत्यंत शुभ है, बाईं तरफ जाएगी तो मौके आएंगे, लेकिन सोचते हुए आप निकाल देंगे, टाइम खत्म हो जाएगा। वही सैटर्न के क्षेत्र की अगर बात करें तो सीधा ऊपरगामी, यहाँ पर अगर ऊपर की तरफ इसका मुख है तो आपके लिए अत्यंत सुंदर है, बहुत सारे दोषों को दूर करने का काम करेगा और जीवन में समृद्धि लाएगा। वहीं बाईं तरफ होने से इसके नुकसान के योग आपके लिए बढ़ेंगे। सूर्य के क्षेत्र में क्या होगा, आत्मबल का अभाव होगा और मन में एक निराशा की भावना जातक के यहाँ पर बन बन रही होती है, ठीक है। तो ऐसी स्थिति जीवन में असंतुलन लाती है, भटकाव लाती है, निराशा लाती है। तो यहाँ पर जब भी ऐसी स्थिति हो, सूर्य से संबंधित कुछ उपाय निश्चित तौर पर जातक को करने ही करने चाहिए। बुध के क्षेत्र में कम ही ऐसा देखा गया है, लेकिन अगर होगा तो अपने कार्य क्षेत्र में काफी ध्यान देने की आवश्यकता है, अतिरिक्त मेहनत करने की आवश्यकता है, अन्यथा चीजें वहां पर थोड़ी धीमी हो जाएंगी, ठीक है। तो ऐसे प्रभाव आपको यहाँ पर कटी फटी रेखाओं को देखने को मिलते हैं। हालांकि ये छोटे क्षेत्र में सीमित हो तो अच्छा है, अगर ये पूरी हथेली में आ गया तो ये आपके लिए कतई भी अच्छा नहीं है। जैसे आप एक पौधा देखोगे ना, जंगली जंगल में कोई पेड़ है, उसके ऊपर जो है ना पीले पीले पूरे एक जंगली झाड़ी जो होती है उसके ऊपर चढ़ जाती है, तो क्या होता है उसकी जो प्रोग्रेस है ना, ग्रोथ उसका खत्म हो जाता है, क्योंकि उसे ना धूप आने देती है, जो मिनरल विटामिन चाहिए कुछ नहीं मिलने देती। उसी प्रकार से जाले अगर बहुत ज्यादा हाथ पे आ गए ना तो ये आपके जीवन की जो ऊर्जा है ना, स्रोत है, जो शक्ति है उसे कम करती चली जाएगी। जीवन में समस्याएं इतनी बढ़ा देगी ना कि आप सही से विकास नहीं कर पाएंगे। तो समय रहते जैसे उस झाड़ियों को हटाया जाता है पौधे के सही विकास के लिए, उसी प्रकार से जीवन में जो एक कठिनाइयां हैं, समस्याएं हैं, इन्हें एस्ट्रोलॉजिकल सॉल्यूशन के द्वारा निकालना अत्यंत आवश्यक होता है ताकि आप समृद्ध रूप से आगे बढ़ सकें। मिलते हैं फिर, तब तक के लिए जय जय श्री राधे। Realastro, rangastro.